उसके बाद वो जिवनमुक्त योगी ना कभी मरता है, ना कभी दुखी होता है, ना रोगी होता है, ना संसार के किसी बंधन से आभध्य होता है, ना वो पापों से युक्त होता है, ना तो नरक यातना का ही दुख भोगना पड़ता है, और ना उसे गर्ववास में जाना ध्यान, पूजा, जब, स्त्रोथ, व्रत, यग्य और दान के नियमों का पालन करने से मनुष्य के चित्त की शुद्धी होती है चित्त शुद्धी से ज्ञान प्राप्त होता है तथा इससे जन्म मरण के बंधन से मुट्धी भी मिलती है भगवक्ती का निरूपन सूद्धी, भगवक्ती का निरूपन करते हुए कहते हैं कि प्रभू भग्ती से जितना संतुष्ठ होते हैं, उतना किसी अन्य साधन से नहीं भगवान हरी का निरंतर स्परण करना मनुष्यों के लिए महान श्रेय का मूल है ये पुन्यों के उत्पत्ती का साधन है और जीवन का मदुर्भल है इसलिए विद्वानों ने प्रभू की सेवा को भग्ती का बहुत बड़ा साधन कहा है भगवान तरिलोखी नात्विष्णू के नाम तथा गुनों के कीर्तन में तन्मय होकर जो पसंद्नता के आंसु बहाते हैं रोमान्ची ठोकर गदगद हो उड़ते हैं वेभिमू के भग्त हैं इस संसार में वही स्रेष्ट हैं वही एश्वरे से संपन्न हैं और वही मोक्ष को प्राप्त करता है जो भगवान हरी की भग्ती में तन्मय रहता है यदि कोई भगवत भग्त चांडाल जाती का है तो वो भी अपनी पवित्र भक्ती की महिमा से सब को पवित्र कर देता है हे नाद, आप मुझ पर दया करो, मैं आपकी शरण में आया हूँ ऐसा जो प्राणी कहता है, उसको भगवान हरी अभय कर देते हैं किसी से भी उसको भय नहीं होता, ये भगवान की प्रतिक्या है जिन मनुश्यों का मन हरी भक्ती में रमा हुआ है उनके सभी प्रकार के पापों का विनाश निश्शित है हाथ में पाश लेकर खड़े हुए अपने दूद को देखकर यमराज उसके कान में कहते हैं हे दूद तुम उन लोगों को छोड़ देना जो मदुसुदन विश्णू के भक्त हैं मैं तो अन्य दुराचारी पापियों का स्वामी हूँ भक्तों के स्वामी स्वयम श्री हरी है श्री विश्णू ने सरवदा कहा है यदि दूराचारी मनुश्य भी मुझ में अनन्य भक्ती रखता है तो वो साधू ही है क्योंकि उसने ये निश्चित कर लिया है कि भगवान की भक्ती के समान अन्य कुछ भी नहीं है भगवान हरी में जिस मनुश्य की भक्ती रहती है उसके लिए धर्म, अर्थ और काम इस त्रीवर्ग का कोई महत्व नहीं है क्योंकि परम, सुख, रूप, मुक्ती उसके हाथ में ही सदा रहती है इस संसार रुपी विश्वरिक्ष के अमरित के समान दो फल है एक फल है भगवान केशव की भक्ती और दूसरा फल है उनके भक्तों का सत्सन नाम संकीर्तन की महिमा का वर्णन करते हुए सूथ जी कहते हैं कि मुक्तिक के कारण भूत, अनादी, अनन्त, अज, नित्य, अव्य और अक्षय भगवान विश्व को जो व्यक्ति नवन करता है वो समस्त संसार के लिए नमस्कार की योगी हो जाता है स्वपन में भी भगवान नारायन का नाम नेले वाला मनुश्य अपनी अक्षय पाप राशी को विनष्ट कर देता है यदि कोई मनुश्य जागरत अवस्था में परात पर प्रभु का नाम लेता है तो फिर उसके विश्य में कहना ही क्या हे कृष्ण, हे अच्ष, हे अनन्त, हे वासुदेव, आपको नमस्कार है ऐसा कहकर जो भगती भाव से विश्णू को प्रणाम करते हैं वे यमपुरी में नहीं जाते सूरी के उधित हो जाने पर जैसे अंधकार विनष्ट हो जाता है वैसे ही हरी का नाम संकीर्तन करने से प्राणियों के पाप समुह का विनाश हो जाता है सूरी जी कहते हैं कि सभी शास्त्रों का अवलोकन करके तता पुनह पुनह विचार करने पर एक ही निश्कर्स निकलता है कि मनुश्य को सदेव नारायन का ध्यान करना चाहिए इस लोग और पर लोग में प्राणियों के लिए जो दुरलब है जो अपने मन में भी नहीं सोचा जा सकता वो बिना मांगे ही ध्यान मात्र करने से भगवान मधुसुदन प्रदान कर देते हैं पाप कर्म करने वालों की शुद्धी का ध्यान के समान अन्य कोई साधन नहीं है ये ध्यान पुनरजनम देने वाले कारणों को भस्ण करने वाली योगागनी है भगवान का भक्त अनासक्त भाव से यदी अपने सभी कर्मों को विश्णू के चर्णों में समर्पित करता है तो उसके कर्म साधू हो या असाधू बंधन कारत नहीं होते इसके अनंतर स्रीशूत जी भगवान शिव द्वारा कही गई नारसी हिस्तुती का वर्णन करते हैं इसके साथ ही कलामरत स्त्रोट का भी वर्णन किया गया है जो देवर्शी नारद के पूछने पर शिव जी ने कहा था तदनंतर मारकंडे मुनी के द्वारा कहे गए मृत्यू को निवारन करने वाले अपकर इसके बाद प्राणियों को सब कुछ प्रदान करने वाले अच्छुत स्त्रोट का वर्णन किया गया है ये स्त्रोट देवर्शी नारद के पूछने पर ब्रह्म जी ने कहा था सूत जी ने इस त्रोत की अत्यधिक महिमा का वर्णन किया है आचार कांड के अंत में ब्रह्म ज्यान और शंग योग आत्म ज्यान तथा गीता सार का निरुपन किया है जीव का अंतिम लक्ष मुक्ति है ये मुक्ति जीव को तभी प्राप्त होती है जब ये पुर्यश्टक तथा त्रिगुनात्मिका प्रकृति का परित्याग कर देता है जीव को मुक्ति प्राप्त करने के लिए प्रकृति से स्वयम को अलग करना अनिवार रहे इसके लिए शब्द आदी विश्यों के प्रती अनासक्त होना आवश्यक है प्रानायाम, जब, प्रत्याहार, धारणा, समाधी और ध्यान ये छे योग के साधन है इंद्री सैयम से पापशय और पापशय से देवपृती सुलब होती है देवपृती, मुक्ती अवं मुक्ती साधन की और उनमुक होने के लिए प्रत्थम अवं अनिवार्य साधन है आत्म ग्यान भगवान नारग्जी कहते हैं कर्मों से भवबंधन और ग्यान होने से जीव की संसार से मुक्ती हो जाती है इसलिए आत्म ग्यान का आश्रय करना चाहिए जो आत्म ग्यान से भिन्न ग्यान है उसे अज्ञान कहा जाता है जब हिर्दे में स्थित सभी कामनाय समाप्त हो जाती है तब जीव निसंदेह जीवनकाल में ही अमरित प्राप्त कर लेता है वस्तु मात्र का सार ब्रह्म ही है तजो रूप ब्रह्म को एक अखंड परम पुन्य रूप समझना चाहिए जैसे अपनी आत्मा सब को प्रिय है वैसे ही ब्रह्म सब को प्रिय है क्योंकि आत्मा ही ब्रह्म है सभी तत्वग्य ग्यान को सर्वोच मानते हैं इसलिए चित्त का आलंबन बोध स्वरूप आत्मा ही है ये आत्म विज्ञान है ये पूर्ण है शाश्वत है जागते सोते तथा शुशुकता वस्था में प्राप्त होने वाला सुख पूरू सुखरू ब्रह्म का ही एक शुद्र अंस समझना चाहिए हे नारत मैं अनन्थ हूँ हमारा ग्यान भी अनन्थ है मैं अपने में पूर्ण हूँ आत्मा के द्वारा अनुभूत अतह सुख में मैं ही हूँ सात्विक, राजस और तामस गुण से सम्मंदित भावों में मैं ही नित्य परे रहता हूँ मैं शुद्धू हूँ, अम्रित स्वरूप हूँ, मैं ही ब्रह्मु हूँ मैं प्राणियों के हिर्दे में प्रज्वलित वो जोती हूँ जो दीपक के समान उनके अज्ञान रूपी अंधकार को विनष्ट करती रहती है यही आत्म ग्यान की स्थिती है गीता सार गीता सार का वर्णन करते हुए भगवान नारज्जी से कहते हैं हे नारज, आत्म कल्यान ही परमकल्यान है उस आत्म ग्यान से उत्कृष्ट और कुछ भी नहीं है आत्मा देह रहित रूप आदी सहीन इंद्रियों में अतीत है मैं आत्मा हूँ संसार आदी संबंद के कारण मुझे किसी प्रकार का दुख नहीं है जैसे आकाश में विद्युत अगनी का प्रकाश होता है वैसे हिर्दे में आत्मा के दुआरा आत्मा प्रकाशित होती है यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार ध्यान धारना और समाधी ये अश्टांग योग मुक्ति के लिए कहा गया है शरीर, मन और वानी को सदा सभी प्राणियों के हिंसा से निवरित रखना चाहिए क्योंकि अहिंसा ही परम धर्म है और उसी से परम सुख मिलता है सदा सत्य और प्रिये वचन बोलना चाहिए कभी भी अप्रिये सत्य नहीं बोलना चाहिए प्रिये मिथ्या वचन भी नहीं बोलना चाहिए चोरी से या वल पूर्वक दूसरे के द्रव का अपरण करना स्ते है स्ते कार्य चोरी कभी भी नहीं करने चाहिए क्योंकि अस्ते चोरी न करना ही धर्म का साधन है आपतिकाल में भी इच्छा पूर्वक द्रव का ग्रहन न करना ही अपरिग्रह है यदिक्षा लाग तधा अनायास प्राप्ति से संतुष्ठोना ही संतोष है ये संतोषी सभी प्रकार के सुख का साधन है मन और इंद्रियों की जो एकागरता है वही परमतप है कर्म, मन और वानी से हरी के स्थुति, नाम स्परन, पूजा आदिकारे और हरी के प्रती, निश्चरा, भक्ति को ही ईश्वर का चिंतन कहा जाता है अपने शरीरगत वायू का नाम प्राण है उस वायू के निरोध को प्राणायाम कहा जाता है इंद्रियां आसत चरणों में विश्रण करती है, उनको विश्यों से निर्वित करना चाहिए मूर्थ और अमूर्थ ब्रह्म चिंतन को ध्यान कहा जाता है योगारंब के समय मूर्थी मान और अमृत रूप में हरी का ध्यान करना चाहिए तजो मंडल के मध्य में शंक चक्र गदा तथा पद्मधारी चतरबुज कौस्तुब चिंत से दिशूभित वनमाला वायुस्वरुप जो ब्रह्म से अधिश्टित हैं मैं वही हूँ इस प्रकार मन का ले करके परमात्म प्रभु को धारन करना ही धारना है मही ब्रह्म हूँ और ब्रह्मा ही मैं हूँ इस प्रकार अहम और ब्रह्मा पदार्थ का तादात्म में रूप ही समाधी है ब्रह्म गीता का सारतत्त्य वर्णन करते हुए भगवान कहते हैं कि ये सिद्ध ही परमात्मा है उसी परमात्मा से आकाश, आकाश से वायू, वायू से अगनी, अगनी से जल तथा जल से प्रित्वी की उत्पत्ति हुई है जो इस जगत प्रपंच की भी जन्वदात्री है जागरत स्वप्न तथा शुशूप्ति की अवस्थाओं से परे, वो ब्रह्म अपने निर्गुन सुभाव में ही रहता है उस क्रियाशील सरील के साथ रहने तथा न रहने की स्थिती में भी वो निध्य शुद्ध सुभाव वाला ही है उसमें कोई विक्रती नहीं आती है मुमुक्षू के अंतहकरण के कैवल्य अर्थात उस परमात्मा के साक्षात कार की अवस्था आ जाती है अतह मोक्षार्थी को उस स्थिती में जीवात्मा के विशय में विचार कर उसको शरीर से प्रथक समझना चाहिए क्योंकि आत्मतक्त्व को शरीर से अतरिक्त ना मानने पर ब्रह्मतत्व से साक्षात कार करने में अनेक बाधाएं आती है अतह उन बाधाओं को दूर करना अपेक्षित है ब्रह्म को नित्य शुद्ध बुद्ध सत्य तथा अद्वैत कहा जाता है ये आत्म तत्व परम जोती सुरूब है ये चिदानन्द है ये सत्य ज्ञान और अनन्थ है यही तत्व मसी है ऐसा वेदों का भी कतन है मैं ब्रम महा हूँ संसारिक विश्यों से जो परे रहता है मैं वही निरलिप्त देव हूँ मैं तो वही अनादी देविद्देविश्वर परब्रम ही हूँ जिसके आवी और अन्त का ग्यान किसी को भी नहीं है यही गीता का सार है इसको सुनकर मनुष्य ब्रम में लीन हो सकता है अर्थात उसे जीवन मुक्ती प्राप्थ हो सकती है गरुर पुरान का महत्म आचार कांड के अंतिम अध्याय में गरुर पुरान का महत्म वर्नित है भगवान श्री हरी भूत भावन रुद्र से कहते हैं कि मैंने गरुर पुरान का सार भाग आपको सुना दिया जो भोग एवं मोक्ष प्रदान करने वाला है ये विद्या, यश, सौंदर्य, लक्ष्मी और आरोग आदी का कारक है जो मनुष्य इसका पाठ करता है या सुनता है उस सब कुछ जान लेता है और अंत में उसका परमकल्यान हो जाता है जिस व्यक्ति के घर में ये महापुरान रहता है उसको इसी जन में सब कुछ प्राप्त हो जाता है इस महापुरान को पढ़ने और मसुने से मनुष्य को धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष इन चारों पुरशार्थों की सिद्धी हो जाती है जो मनुष्य इस पुरान के एक भी स्लोक का पाठ करता है उसकी अकाल मृत्यू नहीं होती है पक्षिश्रेष्ट गरुट जी के द्वारा कहा गया ये महापुरान धन्य है ये सब का कल्यान करने वाला है धर्मकांड प्रेत कल्प धर्मकांड में सर्व प्रतम भगवान स्री नारायन को नमस्कार किया गया है तदरंतर्देवशेत्र नेमिशारन्य में शौनकादी श्रेष्ट मुनिगन सूत जी महाराज से प्रश्न करते हैं कि कुछ लोगों का कहना है कि शरीर धारी जी एक शरीर के बाद दूसरे शरीर का आश्रे ग्रहन करता है जबकि दूसरे विद्वानों का कहना है कि प्रानी को मृत्यू के पश्षात यमराज की यातनाओं का भोग करने के बाद दूसरे शरीर की प्राप्ती होती है इन दोनों में क्या सत्य हैं? ये बताने की करपा करें सूत जी महाराज प्रश्ण को सुनकर प्रसन्न होते हैं और इस प्रकार कथा कवर्णन करते हैं एक बार विनीता पुत्र गरुड के हिर्दे में इस ब्रहमांड के सभी लोकों को देखने के इच्छा हुई अता हरी नाम का उचारण करते हुए उन्होंने पाताल, प्रित्वी तथा स्वर्ग आदी सभी लोगों का भ्रहमन किया प्रित्वी लोग के दुख से अत्यंत दुखित एवं अशान्त चित होकर वे पुनह वैकुंट लोग वापस आ गये वेकुंट लोग में मृत्यू लोग के समान रजोगुन तथा तमोगुन आदी की प्रवर्ति नहीं है केवल शुद्व सत्व गुन की ही प्रवर्ति है वहां राग दूशादी, शडविकार भी नहीं है किसी का वहां विनाश नहीं होता वहां भगवान के मनोहारी सुन्दर पार्शद उपस्थे थे गरुड जी ने देखा कि हरी जूले पर विराजमान है भगवान हरी का दर्शन करने से विनतासुत गरुड का हिर्दय आनंद विभोर हो उठा आनंद मगन होकर उन्होंने प्रभु को प्रणाम करते हुए कहा भगवन आपकी कृपा सित्र लोग का परिभर्वन मैंने कर लिया यमलोग को छोड़कर प्रित्यू लोग से सत्य लोग तक सब कुछ मेरे द्वारा देखा जा चुका है सभी लोगों की अपेक्षा प्रित्यू लोग प्रानियों से अधिक परिपून है सभी योनियों में मानो योनी ही भोग और मोक्ष का शुब आश्रय है आता सुकृतियों के लिए ऐसा लोग न तो अभी तक बना है और न भविश्य में बनेगा देवता लोग भी इस लोग की प्रशंसा में गीत गाते हुए कहते हैं कि जो लोग पवित्र भारत भूमी में जन्म लेकर निवास करते हैं विधन्य हैं सुरगण भी स्वर्ग एवं अपवर्ग रूप फल की प्राप्ति के लिए पुनह भारत भूमी में मनुश रूप में जन्म लेने की इक्षा करते हैं गरुड़ जी पूचते हैं हे प्रभू आप ये बतानी की किरपा करें कि मरना सन्य व्यत्ति किस कारण प्रित्वी पर सुलाया जाता है उसके मुख में पंच रतन क्यों डाला जाता है उसके नीचे कुश और तिल क्यों विशाय जाते है हे केशव, मृत्यू के समय विविद वस्तूओं का दान एवं गौदान, अश्ट महादान किसलिए किया जाता है प्राणी कैसे मरता है और मरने के बाद कहां जाता है उस समय प्राणी अतिवाहिक शरीर कैसे प्राप्त करता है अगरी देने वाले पूत्र पौत्र उसे कंधे पर क्यों ले जाते हैं शव में घृत लेप क्यों किया जाता है शव के उत्तर दिशा में यमसूक्त का पाठ क्यों होता है मरे हुए व्यक्ति को पीने के लिए जल एक ही वस्त धारन करके क्यों दिया जाता है शव का दाह संसकार करने के परशात उस व्यक्ति को अपने परिजनों के साथ बैठ कर भोजन आदी क्यों नहीं करना चाहिए मृत व्यक्ति के पुत्र दसवे दिन के पहले किस लिए नौ पिंडों का दान देते हैं शव का दाह संसकार तथा उसके अनंतर जल तरपन की क्रिया क्यों की जाती है किस विधान से पित्रों को पिंडदान देना चाहिए उस पिंड को स्विकार करने के लिए उनका आवाहन कैसे किया जाता है दाह संसकार के बाद अस्ति संचैन और घट थोड़ने का विधान क्यों है दसवे दिन सभी परिजनों के साथ शुद्धी के लिए स्नान तथा पिंडदान क्यों करना चाहिए एक आदशाह को वर्षोत सर्ग आदी के सहित पिंडदान करने का प्रयोजन क्या है तेरवे दिन परदान आदी क्यों किया जाता है वर्ष परियंत सोलह श्राद क्यों किये जाते हैं हे प्रभु मनुष्य का ये शरीर अनित्य है और समय आने पर ही वो मरता है किन्तु मैं उस छिद्र को नहीं देख पाता हूँ जिससे जीव निकल जाता है प्राणी अपने जीवनकाल में पुन्य और पाप जो भी करता है नाना प्रकार के दान करता है वे सब शरीर के नश्ट हो जाने पर उसके साथ कैसे चले जाते हैं मरे हुए प्राणी के लिए सपिंडी करण क्यों होता है इस कृत्य में प्रेत पिंडी का मिलन किस के साथ किस विधी से होना चाहिए इसे आप बताने की किरपा करें जो मनुष्य पापी, दुराचारी, अत्वा हत बुद्धी है मरने के बाद वे किस इस्थिती को प्राप्त करते हैं जो पुरुष आत्मघाती, ब्रह्म हत्यारा, सुर्ण आदी की चोरी करने वाला, मित्रादी के साथ विश्वास खाद करने वाला है उस महापात की का क्या होता है हे माधव, यदि सूद्र, प्रणव, महामंत्र का जब करता है तथा ब्रह्मसूत, अर्थात, यग्यों पवित को धारन करता है तो मृत्यू के बाद उसकी क्या गती होती है गरुड़ जी कहते हैं के हे विश्वातमन, मैंने कौतुहलवश संपूर्ण जगत का भ्रमन किया है उसमें रहने वाले लोगों को मैंने देखा है कि वे सब दुख में ही डूबे रहते हैं उनके अनंत कस्टों को देखकर मेरा अंतह करन पीडा से भर गया स्वर्ग में दैत्यों की शत्तुरता से भय है तुथ्वी लोग में मृत्यू और रोगादी से तथा अभिष्ट वस्तु से वियोग से लोग दुखी है पाताल लोग में रहने वाले प्राणियों नागादी को मेरे से भय दुख बना रहता है हे प्रभू आपके इस पैकुंट धाम के अतिरिक्त अनियंत्र किसी भी लोग में ऐसी निर्भैता नहीं दिखाई देती काल के वशी भूत इस जगत के स्थिती स्वपन की माया के समान असत्य है उसमें भी इस भारत वर्ष में रहने वाले लोग बहुत से दुखों को भोग रहे हैं मैंने देखा है कि उस देश के मनुष्य राग दुएश तथा मोह आधी के आकंट में डुबे हुए है इस देश में कुछ लोग अंधे हैं कुछ तेडी दृष्टी वाले हैं कुछ दृष्ट वानी वाले हैं कुछ लूले हैं कुछ लंगडे हैं कुछ काने हैं कुछ बहरे हैं कुछ गूंगे हैं कुछ कोड़ी हैं, कुछ अधिक रोम वाले हैं, कुछ नाना रोम से घिरे हैं, कुछ आकाश कुसुम की तरह नितान्त मिथ्था भिमान से चूर हैं, उनके विचित्र दोशों को तथा उनकी मृत्यू को देखकर मेरे मन में जिग्यासा उत्पन हो गई कि ये मृत्यू क्या है इस वारत वर्ष में ये कैसी विचित्रता है रिश्यों से मैंने पहले ही इस विशे में सामानिता ये सुन रखा है कि जिसकी विधी पूर्वक वार्षिक क्रियाय नहीं होती है उसकी दुर्गती होती फिर भी प्रभो इसकी विशेश जानकारी के लिए मैं आप से पूछ रहा है हे उपेंद मनुष्ची की मृत्यू के समय उसके कल्यान के लिए क्या करना चाहिए कैसा दान देना चाहिए मृत्यू और शम्शान भूमी तक पहुंचने की कौन से विधी अपेक्षित है ह miserregynमी काना चाहिए तर्फदी अर्थात दुराचारी व्यक्ति की मृत्यू होने पर उसका प्रायाशित क्याह ए सब्सक्राइब में मृत्यू होने पर पंचक शांति के लिए कि यह करना चाहिए हे देव, आप मेरे उपर प्रसन्न हो, आप मेरे इस संपून भ्रम को विनस्ट करने में समर्थ है, मैंने आप से ये सब लोकमंगल की कामरा से पूछा है, मुझे बताने की गृपा करें